अब दक्षिण मुहे बोंग मार फरुआ कुदारी चला रहा उनका।
न पानी का सुविधा न काहे को सुविधा कोई विकास नहीं।
न रोड आए न गली आए न पानी का सुविधा न काहे को सुविधा आए।
क्या माहौल है इस बार चुनाव का?
चुनाव मोदी का दिन जाई।
मोदी का दिन जी मतलब भाजपा।
इधर हम कैंडिडेट चाहिए थे कि दूसरा आवे।
हम्म।
हम रहेंगे अपने भाजपा में।
अच्छा।
हाँ।
उमरी श्रीपत पतेरी नारायण में इनको पोलिंग एजेंट नहीं मिलेंगे।
हम्म।
ये हमारा दावा है।
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 का शुरुआत हो चुका है और अभी हम मौजूद हैं Mauganj जिले की Mauganj विधानसभा सीट पर। यह सीट चर्चा में अक्सर बनी रहती है। यहाँ पर कांग्रेस से सुखेंद्र सिंह बन्ना और भाजपा से प्रदीप पटेल, आम आदमी पार्टी से उमेश त्रिपाठी चुनावी मैदान में हैं। इसके साथ ही कई और पार्टी और निर्दलीय प्रत्याशी भी जो है चुनावी मैदान में हैं। Mauganj विधानसभा का मुकाबला इस बार त्रिकोणी होने वाला है। आज हम पहुंचे हैं Mauganj विधानसभा की उमरी श्रीपति गांव में, जहां पर हम लोगों से चुनाव का माहौल जानने आए हैं कि आखिर इस विधानसभा चुनाव का जो माहौल है कैसा रहेगा, किसके पक्ष में जा रहा है और पाँच साल में उनके गांव में क्या विकास हुए हैं, अगले वो किन मुद्दों को लेकर वोट करेंगे। क्या नाम है आपका?
सुदामा प्रसाद पाल।
जी, कहाँ के निवासी हैं?
हैं निवासी हैं श्रीपत उमरी।
जी, क्या है इस बार चुनाव का माहौल?
चुनाव का माहौल का हवे, चुनाव का माहौल ये है कि जे विधानसभा में खड़े होए वाले हैं उनका वोट देना है।
जी
आई जो पटरी पटेल रहे तो हमका जीवन में देखे के नहीं मिले, जहिया से हियाँ माने वोट में भर दिखान रहे, अब बाकी के पुण्य के देखे का दर्शन नहीं दीन है। अब कहीं नदी रोड बनवा दे, इसे शंकर इनका काली दाई के मंदिर बनवा दे, वह पर, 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 बंधा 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 दक्षिण मुहे बोंग मार फरुआ कुदारी चला रहा उनका।
अच्छा।
हाँ, तो साहब हल है हजूर, अब आगे हम हैं?
ये कब बोले थे आपसे ऐसा? कब बोले थे ये?
ये बोले रहे जब ये यहाँ पर आए रहे, जहिया जब वोट पड़ी है
2018 के विधानसभा चुनाव में।
हाँ, विधानसभा के चुनाव में यही जगह पर बोले रहे माता जी के ऐसे आज गंगा मुहे हाथ उठाए के, गंगा मुहे का हाथ उठाए रहे सब पब्लिकन से, वो उठाए रहे, पर काम कोई नहीं भा साहब।
हम्म, तो इस बार क्या विचार है चुनाव में?
इस विचार है कि अब हमको तो भाई है कि अब उतना नमैया में अनाज में देखे के मिला, हमारी है विनती है।
मोदी जी पसंद है? मोदी शिवराज?
मोदी जी तो फिर अब कुछ पूछे लायक नहीं आई कि का कह डरी है का करी, ये है साहब। हाँ, अब माफी दी हमको।
जी, क्या नाम है आपका?
वो बलाल सौंधिया।
क्या माहौल है इस बार चुनाव का?
अरे इस बार चुनाव का माहौल है कि यहाँ कहाँ कुछ है ही नहीं आए।
पाँच साल में आ, कैसा रहा आपके गांव में विकास हुआ या नहीं?
कुछ नहीं विकास हुआ, यहाँ वैसा ही रहा, न पानी का सुविधा न काहे को सुविधा, कोई विकास नहीं।
Mauganj जिला बन गया है तो इसे आप विकास की श्रेणी में मानते हैं या नहीं?
तो है ना मानी थे कि विकास हो चाहिए। हाँ पर विकास नहीं भा कुछ नहीं भा।
अभी आपके गांव में किन किन चीज़ों की ज़रूरत है?
हाँ?
अभी आपके गांव में किन किन चीज़ों की ज़रूरत है?
यहाँ पानी की ज़रूरत थी सब काहे की ज़रूरत थी भैया।
पाँच साल में जो यहाँ के विधायक थे प्रदीप पटेल, उनके द्वारा कैसा काम किया गया?
कुछ काम नहीं हुआ। कुछ काम नहीं ना सड़क आए ना कुछ आए ना रास्ता है ना कुछ हुआ है।
क्या नाम है आपका?
पार्वती यादव।
क्या माहौल है इस बार चुनाव का?
जे तो जीते रहे तो कुछ नहीं दिखाई दी प्रदीप पटेल है।
हम्म हम्म
न रोड आए न गली आए न पानी के सुविधा न काहे को सुविधा आए।
शासन की योजना का लाभ मिल रहा है?
हाँ
लाडली बहना योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना।
हाँ एक हज़ार मिलल है।
क्या नाम है आपका?
लक्ष्मण।
क्या माहौल है इस बार चुनाव का?
चुनाव मोदी का दीन जाई।
मोदी का दिन जी, मतलब भाजपा, भाजपा मतलब प्रदीप पटेल।
हम्म हम्म हाँ।
हम्म आपके गांव में कैसा विकास हुआ है?
विकास कुछ नहीं भा।
हम्म किन किन चीज़ों की अभी कमी है गांव में?
रोड नहीं बनी आए, पानी का सुविधा नहीं आए,
पानी का सुविधा नहीं आए।
हम्म
एक ठे नाला भर नहीं गड़ाया आए, तब तो व्यवस्था की जाए।
हम्म हम्म
बजरंग बली के चौरा नहीं बना।
हाँ चौरा नहीं बंधाया है, कहा तो काली दाई के ठैया कौनो व्यवस्था नहीं आए।
हम्म हम्म ये चाचा के द्वारा द्वारा बताया गया कि यहाँ पर जो है ये यहाँ पे चबूतरा बनाने का वादा किया गया था, इस पर क्या कहेंगे आप?
हाँ वादा करे रहे के के बनवाऊ हम, तो नहीं बनवाएं फिर।
हम्म
हाँ फिर के नहीं झाँकी के आज चुनाव आएगा तो पुन के ध्यान धरी।
हम्म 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 क्या नाम है आपका?
चंद्रशेखर यादव।
जी, क्या माहौल है इस बार चुनाव का?
माहौल ऐसा है साहब
जी।
कि ए दार कैंडिडेट हम चेंज करे चाहिए थे।
हम्म पिछली बार क्या?
पिछली बार प्रदीप पटेल रहे।
हम्म हम्म
एहन ठे आए के कसम खवाए रहे श्यामाचरण शुक्ला गंगा मोहे के फिर के आ ये काली दाई के मंदिर कहे रहे कि एठे मंदिर चौतरा बनवा दे, तो आज तक फिर के झांके नहीं कियो।
हम्म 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 हम्म
दार हम कैंडिडेट चाहिए थे कि दूसरा आवे, सुखेंद्र सिंह बन्ना का दे वोट।
हम्म सुखेंद्र सिंह बन्ना, कांग्रेस।
जी।
जी, मांग है आपकी गांव की, क्या मांग है और किन किन चीज़ों की समस्या है अभी?
रोड प्रथम नंबर और एक रपटा पानी मेन यही है।
जी। हम्म मतलब ये जो सामने नदी दिख रही है, बरसात में ये इसका लेवल ऊपर चला जाता है, है ना?
जी। हाँ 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 हम्म
फिर क्या होता है, संपर्क टूट जाता है शहर से।
हाँ।
तो इसकी भी घोषणा की गई थी कि ये बनवाएंगे इसमें पुल।
फाइल घलाए पहुंचाए रहे साहब प्रदीप पटेल के लगे, लेकिन लौटा दे रहे हैं रपटा के खातिर।
हम्म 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 हम्म।
हाँ।
आप ये उमरी श्रीपति गांव के हैं?
नहीं, हम पतेरी नारायण के जी।
पतेरी नारायण गांव के हैं।
चलिए, आपका क्या नाम है?
बुद्ध सिंह कोल।
क्या है इस बार चुनाव का माहौल?
चौहान अब और ठीक ठाक हो चल रहा है जैसे चलता है जैसे ठीक ठाक यही है कांग्रेस इस बार सरकार बनेगी।
हम्म, किसका माहौल ठीक ठाक चल रहा है? हम्म।
और जो भी चल रहा विकास करने के लिए प्रदीप पटेल कहे थे वादे करे थे कि यह कर देंगे वो कर दे तो आज तक वो कभी वादे को कुछ पूरा किए नहीं।
हम्म। हम्म।
जो कि जैसे ये रोड के विकास जैसे यदि आप आए हैं रास्ते में देखते हैं कि किसी रोड है कैसे आना जाना बना रहता है उसको कोई विकास नहीं पानी भी के कोई सुविधा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हैं तो ये ये सब ऐसे बातें में तो ऐसे छोटी छोटी बातें में तो कर देते हैं कि यह कर देंगे वो कर दे जनता को गुमराह कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो इसीलिए हम लोग ये सोचते हैं कि चलो ये ये नहीं सही है को, को कर दो।
हम्म।
लेकिन विकास के लिए जब आते हैं तो विकास वादा करके या फिर तोड़ देते हैं तो जनता की क्या होता है कि दिल दुख जाता है।
हम्म। हम्म।
तो जनता के लिए यही है कि जो खा विकास चाहिए विकास जिस होना चाहिए माने हर मजदूर हर किसान को विकास जो चाहिए वो मिलना चाहिए।
हम्म। क्या नाम है आपका?
अशोक प्रसाद सौंधिया।
क्या है चुनाव का माहौल इस बार?
चुनाव का माहौल यही है कि मतलब जो है तो हमको न तो वो मतलब जो है तो भाजपा से वो है न कुछ है। हमको ये है कि जो भी है भाजपा में रहे तो अपना वो ये करे बिजनेस। हमारे पास ना रोड है ना पानी है ना चलने के लिए कुछ है ना तो जो है स्कूल है अपने गांव में। कोई भी हमको सुविधा नहीं मिल रही है ना शासन के तरफ से दिए योजना कोई नहीं मिल रही है अपने को लाभ।
हम्म। हम्म।
हाँ।
प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं मिला आपको?
कुछ भी नहीं मिला है अपने नहीं मिला है।
हम्म।
हाँ।
तो मतलब आपको क्षेत्रीय विधायक से समस्या है कि सरकार से समस्या है, किससे समस्या है?
हमको क्षेत्रीय विधायक से है।
विधायक से समस्या है।
हाँ विधायक वो सब दे रहे हैं लेकिन यहाँ के जो मतलब वो विधायक हैं यहाँ से कुछ हमको नहीं दे रहे हैं लाभ।
मोदी जी, मोदी और शिवराज कैसे हैं? हम्म।
ना विधायक ना सरपंच कोई नहीं दे रहा है।
हम्म। हम्म।
हाँ।
तो इस बार बहुत सारी पार्टियां हैं, आम आदमी पार्टी है, कांग्रेस है, बीएसपी है, बहुजन है, मतलब ये आपका समाजवादी है, तो किधर जाने का विचार है?
हम रहेंगे अपने भाजपा में।
अच्छा। हम्म।
हाँ रहेंगे हम अपने भाजपा में लेकिन ये है कि भाजपा जो भी रहे तो वो हमको लाभ दीजिए बस हो गया।
हम्म। मतलब विचार आपका भाजपा का ही है।
हाँ हमारा भाजपा में है।
जी। क्या नाम है आपका?
सचिन मिश्रा, उमरी श्रीपत।
कहाँ के निवासी हैं? इस बार क्या माहौल है विधानसभा चुनाव का?
विधानसभा चुनाव का माहौल ये है कि यहाँ से प्रदीप पटेल तो गायब हैं पूर्ण रूपेण से, और अपना भरसक प्रयास ये रहेगा कि यहाँ उमरी श्रीपत पतेरी नारायण में इनको पोलिंग एजेंट नहीं मिलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये हमारा दावा है उनसे और चैलेंज है कि आए और यहाँ पे अपना वो एक एजेंट लेके दिखाएं।
हम्म। मत हम्म। आप कह रहे हैं कि गायब हैं, कैसे गायब हैं?
गायब है क्या मतलब? यहाँ जितने लोग खड़े हैं आज तक प्रदीप पटेल को शकल से नहीं पहचानते होंगे।
हम्म। हम्म।
पहचानते हैं कोई तो बोले।
नहीं पहचानते।
कोई नहीं पहचानता, कभी वो फिर के यहाँ आए ही नहीं।
और वो नहीं तो देखा चीज़ है भाई
एक बार 2018 चुनाव में आए थे, 2018 चुनाव में यहाँ आए थे, यहाँ बहुत गाड़ी घोषणा करके चले गए दलालों के माध्यम से, और वो दलाल भी गायब हैं
हम्म। हम्म। तो इस बार
और वो भी खुद गायब हैं, वो खुद बहुत बड़े दलाल हैं।
हम्म हम्म।
हम्म।
तो आपके गांव से, आपके गांव में मतलब मेन किन किन चीज़ों की सबसे ज़्यादा समस्या है?
समस्या यहाँ सबसे बड़ी पानी की है।
हम्म।
यहाँ बेल्हा बांध बना हुआ है, विधायक प्रदीप पटेल आके भूमि पूजन किए थे।
हम्म। हम्म।
भूमि पूजन के बाद यहाँ दोबारा घूमने नहीं आए और बांध बना भी नहीं, पूरा पैसा उसका खा गए कमीशन के तौर पे।
हम्म। क्या नाम है बांध का?
बेल्हा बांध नाम है, ठीक है।
बेला बांध जी। हम्म।
यहाँ सड़क बनी हुई है, यहाँ पे आज तक मोरमीकरण नहीं हुआ, आज तक मोरम नहीं पड़ी।
हम्म। हम्म।
उन्होंने बोला था डब्ल्यू बी एम बनवा देंगे, ठीक है।
हम्म।
और यहाँ से बांध तक है पूरा माच पहरी से लेके वार्ड नंबर ग्यारह से और यहाँ तक की पूरी बेल्हा बांध तक की सड़क पूरी ख़त्म।
हम्म। हम्म।
यहाँ एक भी कोई काम नहीं है।
हम्म। तो सचिन जी, इस बार किधर जाने का विचार है?
प्रदीप पटेल को छोड़ के किसी भी तरफ जा सकते हैं, अभी ये है।
हम्म। क्या सोच के आप जो है दूसरी पार्टी का रुख कर रहे हैं?
हम तो पहले से ही भाजपा के कार्यकर्ता हैं और भाजपा के प्रति हमेशा काम किए हैं, लेकिन ऐसे घटिया और नीच सोच वाले आदमी के साथ हम नहीं हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो प्रदेश में
पार्टी ने गलत चुनाव किया है अपने टिकट को लेकर।
हम्म।
अगर दूसरे आदमी को प्रत्याशी को टिकट देती तो हम उसका साथ देते।
हम्म। तो क्या मानना है आपका, भाजपा से यहाँ कौन बेहतर था?
भाजपा से यहाँ किसी भी लोकल प्रत्याशी को टिकट देना चाहिए जो विधानसभा Mauganj का है, लोकल प्रत्याशी है।
हम्म। हम्म।
अगर इतना विरोध था प्रदीप पटेल का तो उनको यहाँ से टिकट पार्टी को नहीं देना चाहिए था, और पार्टी यहाँ से टिकट दी है, इसका मतलब उसको खुद पहले से पता है कि हमको यहाँ से चुनाव हारना है।
हम्म। हम्म हम्म जी। अ, सचिन जी, एक अ, इस समय काफ़ी एक मुद्दा भी चर्चा में था कि क्षेत्रीय विधायक चाहिए, बाहरी अ, हटाओ ऐसा करके, तो ऐसा क्या है कि क्षेत्रीय कर सकते हैं, बाहरी नहीं कर सकते?
क्षेत्रीय है कि जनता से जुड़े हुए रहते हैं, किसी न किसी के टच में रहते हैं।
हम्म।
ये बाहरी प्रत्याशी जब से आए हैं किसी के भी कांटेक्ट में नहीं है। अपने क्षेत्र का होता तो किसी के सुख दुख में खड़ा होता है, और ये कभी किसी के सुख दुख में खड़े नहीं हुए आज तक।
हम्म। हम्म। एक
और मुझे नहीं पता कि आज तक प्रदीप पटेल किसी भी पतेरी नारायण, उमरी श्रीपत या उमरी माधव किसी भी गांव में किसी के यहाँ निमंत्रण में बिना बुलाए पहुंच जाते हैं, वो अलग बात है।
हम्म।
उनकी ये खासियत है कि उनको कोई बुलाता नहीं, फिर भी वो निमंत्रण खाने पहुंच जाते हैं।
हम्म।
लेकिन आज तक किसी ने बुलाया ही नहीं और वो अपने से कभी आए ही नहीं।
अच्छा, चुनाव प्रचार में आ रहे हैं कि नहीं?
चुनाव प्रचार में नहीं आ रहे हैं और आए भी ना तो उनके लिए बहुत बेहतर होगा।
अच्छा सचिन जी, एक सवाल है मेरा कि इन दिनों लगातार अ, पार्टियां घोषणा कर रही हैं कि हम जीत जाएंगे तो हम ये योजना दे देंगे, फ्री की योजना दे देंगे, फ्री की रेवड़ी का इन समय इस समय रेवड़ी कल्चर चल रहा है, इसको आप कितना सही मानते हैं, कितना गलत मानते हैं?
देखिए, वो हर पार्टी का काम है। मैं जहाँ तक समझता हूँ कि हर पार्टी का काम है रेवड़ी बांटना।
और
ये रेवड़ी कल्चर जो है ये सही है या गलत है?
बहुत गलत है, बहुत गलत है।
बहुत गलत है।
हराम की नहीं, रोज़गार के बारे में सोचना चाहिए, युवाओं के शिक्षा के बारे में सोचना चाहिए, स्वास्थ्य के बारे में सोचना चाहिए। फ्री का खाने की किसी की ज़रूरत नहीं।
तो अभी हमने उमरी श्रीपत के लोगों से विधानसभा चुनाव के बारे में चर्चा की। कुछ लोगों का मानना है कि भाजपा सरकार अच्छा काम कर रही है, कुछ लोग बदलाव भी चाह रहे हैं। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें हमारे साथ। मेरा नाम है संजय, तब तक के लिए धन्यवाद।